अंतर्राष्ट्रीय समाचार। अमेरिका ने सीरिया में ईरान से जुड़ी दो सुविधाओं पर किया हमला, रक्षा सचिव। गुरुवार रात जारी बयान में उन्होंने कहा कि राष्ट्रपति जो बाइडेन के निर्देश पर ईरान द्वारा इराक और सीरिया में अमेरिकी कर्मियों के खिलाफ चल रहे हमले के जवाब में हमला किया गया। इन हमलों के परिणामस्वरूप एक अमेरिकी नागरिक ठेकेदार की आश्रय लेते समय हृदय संबंधी घटना से मृत्यु हो गई। 21 अमेरिकी कर्मियों को मामूली चोटें आईं, लेकिन सभी ड्यूटी पर लौट आए हैं। ऑस्टिन के हवाले से कहा गया, राष्ट्रपति की अमेरिकी कर्मियों की सुरक्षा से बढ़कर कोई प्राथमिकता नहीं है और उन्होंने आज की कार्रवाई से यह स्पष्ट करने का निर्देश दिया कि अमेरिका ऐसे हमलों को बर्दाश्त नहीं करेगा और अपने कर्मियों और अपने हितों की रक्षा करेगा। रक्षा सचिव ने यह भी दोहराया कि अमेरिका संघर्ष नहीं चाहता है और आगे की शत्रुता में शामिल होने का उसका कोई इरादा या इच्छा नहीं है, लेकिन ये ईरान समर्थित हमले अस्वीकार्य हैं और इन्हें रोका जाना चाहिए। चीन के पूर्व पीएम ली केकियांग का निधन, अड़सठ साल की उम्र में ली आखिरी सांस। समाचार एजेंसी शिन्हुआ ने बताया कि ली शंघाई को गुरुवार को अचानक दिल का दौरा पड़ा। इसमें कहा गया, शुक्रवार सुबह बारह दशमलव एक शून्य बजे उनका निधन हो गया। बीबीसी की रिपोर्ट के अनुसार ली को दिग्गज राजनीतिक शख्सियतों में से एक के रूप में जाना जाता था। उन्होंने 2013 से इस साल मार्च तक एक दशक तक प्रधानमंत्री के रूप में कार्य किया। इस दौरान उन्होंने अमेरिका के साथ बढ़ती प्रौद्योगिकी और व्यापार विवादों, बढ़ते सरकारी ऋण और बेरोजगारी के साथ-साथ कोविड 19 महामारी की चुनौतीपूर्ण अवधि के माध्यम से एशियाई दिग्गज का मार्गदर्शन किया। सत्ता में अपने अंतिम वर्ष में ली ने व्यापक रूप से कोविड 19 लॉकडाउन के बीच चीन की अर्थव्यवस्था के लिए चुनौतियों की चेतावनी दी थी। उन्होंने रोजगार को बढ़ावा देने और आर्थिक स्थिरता बनाए रखने के प्रयासों का समर्थन किया। मिसफायर हुआ मिसाइल मिस्र के शहर पर गिरा। जिस क्षेत्र पर मिसाइल गिरा वह गाजा पट्टी से लगभग 130 किलोमीटर दूर है। जानकारी के मुताबिक यह धमाका इजरायल और हमास के बीच गाजा में चल रही लड़ाई से जुड़ा है। इजरायल रक्षा बलों आईडीएफ ने इस बात से इनकार किया कि उसका कोई मिसाइल मिस्र में मिसफायर हुआ है। इजरायली सेना के कर्नल सेवानिवृत्त यित्चैक बार शब्बी ने आईएनएस को बताया कि संभवत यह हमास द्वारा छोड़ा गया मिसाइल है।
हालाँकि उन्होंने इस घटना में ईरान समर्थित हौथी मिलिशिया के शामिल होने से इनकार नहीं किया। इजरायली सेना ने पुष्टि की कि उसे अपनी सीमा के बाहर इस तरह के हमले की जानकारी है। इससे पहले 22 अक्टूबर को एक इजरायली टैंक से छोड़े गए गोले के टुकड़ों की चपेट में आने से मिस्र के कई सीमा रक्षक घायल हो गए थे। तब इस हादसे के लिए इजराइल ने माफी मांगी थी। गुटेरेस ने पूर्व भारतीय राजनयिक की अध्यक्षता में एआई पर पैनल किया गठित। उन्होंने गुरुवार को कहा, मैंने एआई के प्रशासन पर एक वैश्विक, बहुविषयक, बहुहितधारक बातचीत का आह्वान किया है ताकि पूरी मानवता को इसका लाभ अधिकतम मिले और जोखिम कम हो जाए। प्रौद्योगिकी पर महासचिव के दूत और एक अवर महासचिव अमनदीप सिंह गिल पैनल का नेतृत्व करेंगे। भारतीय विदेश सेवा के सदस्य के रूप में गिल जनेवा में निरस्त्रीकरण पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में स्थायी प्रतिनिधि है। एआई की अविश्वसनीय संभावनाओं और संभावित खतरों का उदाहरण देते हुए गुटेरेस ने कहा कि एक एआई ऐप ने उन्हें खुद को त्रुटिहीन चीनी भाषा में भाषण देते हुए देखने का अवास्तविक अनुभव दिया, इस तथ्य के बावजूद कि मैं चीनी नहीं बोलता हूँ और होठों की हरकत बिल्कुल वैसी ही थी जैसी मैं कह रहा था। बीएनटी की खास पेशकश।